Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, इंडिया के private medical colleges की भारी भरकम fees होने के बावजूद एक ऐसा स्टेट भी है जिसकी medical कॉलेजेस की fees छः लाख से स्टार्ट है। यानी इस स्टेट की private medical colleges की fees छः और सात लाख के बीच में है और इनमें 15 परसेंट ओपन सीट्स हैं जिन पर ऑल इंडिया का कोई भी कैंडिडेट admission ले सकता है, चाहे वो किसी भी स्टेट का रहने वाला है। इस स्टेट की cutoff भी कम रहती है। cutoff की चर्चा हम लास्ट में करेंगे। इस स्टेट के लिए registration रीओपन हुए हैं जिनकी लास्ट डेट 20 जुलाई 22 है। अगर आपका स्कोर कम है और आप सिक्स से सेवन लाख पर ईयर की fees में admission लेना चाहते हैं तो आप इसके लिए registration कर दें। केरला स्टेट में Counseling के लिए registration एक ही बार होते हैं। इनके registration पहले अप्रैल में हो चुके हैं, लेकिन जिन कैंडिडेट ने अप्लाई नहीं किया था उनके लिए ये पोर्टल 26 जुलाई 22 तक दोबारा से ओपन है। मैं आपको क्लियरली बता दूँ कि इसके बाद केरला स्टेट में MBBS, bds Counseling के लिए कोई registration ओपन नहीं होंगे। केरला ही एकमात्र ऐसा स्टेट है जिसमें MBBS, bds Counseling के लिए registration नीट result से पहले ही हो जाते हैं। इसके बाद कोई registration नहीं होता है। अगर किसी कैंडिडेट ने पहले registration कर रखा है अप्रैल में तो फिर उसको registration करने की दोबारा से आवश्यकता नहीं है, नहीं तो उसका application form रिजेक्ट हो जाएगा। अब हम इसमें बात करें कि आपको registration कैसे करना है। तो registration करने के लिए आप इसकी website C double E dot Kerala dot G O V dot in पर विजिट करेंगे। यहाँ पर आपको K E A M twenty two candidate portal मिलेगा, इस पर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर न्यू registration का लिंक मिलेगा। ये वीडियो बनाने तक लिंक अभी एक्टिवेट नहीं हुआ है, लेकिन ये जल्दी हो जाएगा। लेकिन ध्यान रहे इसकी लास्ट डेट 26 जुलाई 22 तक है। अब इसमें मैं आपको इंपॉर्टेंट बात ये बता देता हूं कि registration करते समय आपको जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं उसमें डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के लिए टेंथ की मार्कशीट अपलोड कर दें और नेटिविटी सर्टिफिकेट के लिए आप अपने ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड कर दें, क्योंकि केरला स्टेट के डोमिसाइल कैंडिडेट के अलावा जो बाकी स्टेट के कैंडिडेट होते हैं वो नॉन केरला लाइट टू में कैटेगरी में आते हैं।
तो आपको ये कैटेगरी सेलेक्ट करनी होगी और ये डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे। अब हम बात करें कट ऑफ की, तो कट ऑफ इसमें 21 में इसके stray vacancy round की last cut off Karuna medical college Palakkad की 484 मार्क्स रही थी और इस बार ये लास्ट राउंड की कट ऑफ 480 रह सकती है। हालांकि first round और second राउंड की कट ऑफ इसमें हाई रहती है, मगर mop up राउंड और stray vacancy round की कट ऑफ लो चली जाती है। आप केरला स्टेट के बारे में या फिर अन्य ओपन स्टेट के बारे में जानकारी चाहते हैं तो हमारी बुक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। state quota की बुक में मैंने जो आप ये देख रहे हैं इस प्रकार से सब कुछ समझा दिया है। इसमें fees क्या है, कट ऑफ किस प्रकार से है, सभी राउंडों की कट ऑफ दी है। केरला स्टेट के अलावा बाकी स्टेट की जानकारी भी स्टेट की बुक में है, तो आप इसको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको डाउट है तो आप जो भी मोबाइल नंबर देंगे उस पर हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप अपने डाउट दूर कर सकते हैं, आप हमारी पेड Counseling भी ले सकते हैं। तो ये जानकारी थी केरला स्टेट के बारे में। अगर आप इतनी fees अफोर्ड कर सकते हैं तो इस साल के लिए सबसे कम fees का यही स्टेट है। और फिर से मैं दोबारा ये क्लियर कर देता हूं कि केरला स्टेट के MBBS bds के Counseling के लिए registration इसके बाद नहीं होंगे। 26 जुलाई लास्ट डेट रहेगी, तो आप registration कर सकते हैं। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।